फिर से स्वागत है आपका अपने channel shine the world with RG में। इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्व अर्थशास्त्र का चैप्टर वन, जो कि है परिचय। तो ये चैप्टर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है या जो भी इस चैप्टर में आपके लिए बताया जा रहा है, आपको पढ़ना है, जिससे आपके क्वेश्चंस बनते हैं, वो हम लोग देखने वाले हैं। और लास्ट में हम लोग इस चैप्टर में जो आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं NCERT के, वो भी उसका भी आंसर हम लोग देखेंगे। ये भी क्वेश्चन सब बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ से लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो हम लोग की फर्स्ट हेडिंग है वो है हमारी सामान्य अर्थशास्त्र। तो मतलब कि अर्थशास्त्र क्या होता है, आप लोग हमेशा से पढ़ते आ रहे हैं जब से इकोनॉमिक्स पढ़ा है कि जो अर्थशास्त्र होती है वो विज्ञान की एक ऐसी शाखा है जिसके अंतर्गत सेवाओं या फिर किसी भी चीज़ का उत्पादन, वहाँ पे उसका वितरण, विनिमय, ये सारी चीज़ों को अर्थशास्त्र के अंतर्गत रखा जाता है। तो इस जो वीडियो में हम लोग इस चैप्टर का जो इतना भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है सिर्फ उसे कवर करेंगे, पूरा का पूरा चैप्टर नहीं देखेंगे, इससे टाइम भी बहुत जाएगा, इससे कुछ खास बेनिफिट भी नहीं है। तो इसमें जितने भी आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं सिर्फ हम लोग उसको देखेंगे, लेकिन अगर जो आपके पास टाइम हो तो आप पूरे के पूरे चैप्टर को रीड करिए, ये आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। तो यहाँ पे देख लीजिए आप कुछ पॉइंट दिए गए हैं, जैसे कि सेवाएं, व्यक्ति विशेष, या फिर आगे बढ़ते हैं यहाँ पे संसाधन। तो ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इस टाइप से आपके वन मार्क्स में क्वेश्चन आ जाते हैं कि सेवाओं से क्या तात्पर्य है या फिर संसाधन से आप क्या समझते हैं, ऐसे करके। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे वस्तुएं क्या होती हैं, वस्तु विशेष क्या होती हैं या फिर सेवाएं क्या होती हैं। तो वस्तुओं से अभिप्राय या फिर सेवाओं से अभिप्राय उस चीज़ से है जिसमें कि जैसे कि व्यक्ति की कोई इच्छा होती है या व्यक्ति की कोई आवश्यकता की पूर्ति होती है, तो जिसके द्वारा व्यक्ति की इच्छाओं या आवश्यकता की पूर्ति होती है वो हमारी वस्तुएं या फिर सेवाएं कहलाती हैं। अब वस्तु और सेवाओं दोनों में बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस होता है। वस्तुएं अलग होती हैं, सेवाएं अलग होती हैं। वस्तुएं क्या होती हैं, क्या डिफरेंस होता है, जैसे कि मान लीजिए आपको भूख लगा हुआ है, ठीक है, आपको भूख लगा तो वहाँ पे आपको खाना मिल रहा है, तो खाना आपके लिए एक वस्तु है। लेकिन अगर जो जैसे कि मैं टीचर हूँ, आपको पढ़ा रही हूँ, तो ये मेरी सेवा है। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। मतलब कि सेवा क्या होती है, जैसे कि इंजीनियर, डॉक्टर हो गया, टीचर हो गया, ये सारे लोग आपको सेवा प्रदान करते हैं। तो ये सेवाओं में, सेवाओं के द्वारा आपकी जो है आवश्यकताओं की पूर्ति हो रही है। और वस्तु जैसे कि हो गया फ्रिज हो गया, टीवी हो गया, एसी हो गया, कूलर हो गया, या खाना हो गया, या कपड़े हो गए, ये सारी चीज़ें आपकी वस्तुओं के अंतर्गत आ जाती हैं। आगे बढ़ते हैं, अब है हमारा संसाधन। तो संसाधन क्या होते हैं, संसाधन वो चीज़ें होती हैं जिनका उपयोग वस्तु तथा सेवाओं के उत्पादन में, मतलब कि संसाधन ऐसी चीज़ें होती हैं, ऐसी वस्तुएं होती हैं जिनका प्रयोग अन्य वस्तुओं के उत्पादन के लिए किया जाता है। जैसे कि क्या हो गया, भूमि हो गया, श्रम हो गया, औजार हो गए, मशीनें हो गई। अब जैसे कि मान लीजिए एक किसान है, उसके पास उसकी भूमि है, तो उसके पास एक संसाधन है, लेकिन उसी संसाधन पे वो अपना फसल उगाएगा, तो उसी उसी संसाधन से उसने और चीज़ों का उत्पादन किया, तो ये हो गया हमारे संसाधन के अंतर्गत आ जाता है। ठीक है, आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग।
इसके बाद ये सारा कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट नहीं है, इसलिए हम लोग आगे बढ़ के एक यहाँ पे ये आ रहा है विनिधान, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। विनिधान क्या होता है? विनिधान भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इससे भी क्वेश्चन आपके बन जाते हैं। तो संसाधनों के विनिधान से आशय यह है कि संसाधन की कितनी मात्रा का उपयोग मात्र प्रत्येक वस्तु तथा सेवा के उत्पादन के लिए किया जाए। मतलब विनिधान क्या है? विनिधान से तात्पर्य ये है, मतलब कि आप इजी ऐसे समझिए कि जैसे कि आपको रोटी बनाना है, मान लीजिए आपके पास मम्मी ने कहा रोटी बनाना है, तो अभी आपको ये सोचना है ना कि उस, उसके हमको इस आटे का कितना यूज़ करना है, कितनी रोटियाँ बनानी है, कितनी की ज़रूरत है। तो ये चीज़ हमारा विनिधान हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे यहाँ पे एक जहाँ पे जो मेन पॉइंट है वो है अर्थशास्त्र की केंद्रीय समस्याएँ। तो अर्थशास्त्र की केंद्रीय समस्याएँ क्या होती है, तो चलिए देख लेते हैं कि वस्तुओं तथा सेवाओं का उत्पादन, विनिमय तथा उपभोग जीवन की आधारभूत आर्थिक गतिविधियों में अंतर्गत आते हैं। प्रत्येक समाज इन आधारभूत आर्थिक क्रियाओं के दौरान संसाधनों की कमी का सामना करना पड़ता है तथा संसाधनों की यह कमी चयन की समस्या को जन्म देती है। इसका मतलब क्या है कि अर्थशास्त्र के अंतर्गत ऐसा होता है ना कि मनुष्य की जो आवश्यकताएँ होती हैं वो बहुत ही ज़्यादा सीमित होती हैं, लेकिन जो हमारे पास संसाधन होते हैं उनको जो आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए वो कितने सीमित हैं। मतलब हमारी आवश्यकताएँ तो असीमित हैं, हमारा कभी भी पेट नहीं भरेगा चाहे हमें कितना भी कुछ मिल जाए, लेकिन हमारी आवश्यकताओं को पूर्ति करने के लिए जो संसाधन है, जो हमारे पास वहाँ पे चीज़ें हैं उनको यूज़ करने के लिए वो तो सीमित ही है ना। इसीलिए ये सारी कुछ जो है कमियाँ हो जाती हैं। जैसे कि पहला है हमारा किन वस्तुओं का उत्पादन किया जाए और कितनी मात्रा में किया जाए। पहला तो समस्या यही है कि जो वस्तु है उसका मतलब कि कौन सी वस्तु का उत्पादन किया जाए और कितनी मात्रा में किया जाए कि ये सही रहे। दूसरी जो हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है वो ये होती है किन वस्तुओं का उत्पादन कैसे किया जाए। मतलब कि ये जो वस्तुएँ का उत्पादन है ये तो पहली समस्या हो गई कि कौन सी वस्तु का उत्पादन किया जाए और कितनी मात्रा में किया जाए। फिर दूसरी हो गई कि कौन सी वस्तुओं का ही उत्पादन किया जाए, कि इन वस्तु का उत्पादन करे कैसे आखिर। उसके बाद आ जाता है हमारा इन वस्तु का उत्पादन किसके लिए किया जाए। तो ये सारी कुछ हमारी केंद्रीय समस्याएँ होती हैं आधारभूत। इनका पूरा विस्तार से हम लोग जो आंसर टाइप में जब देखेंगे, मतलब कि दीर्घ क्वेश्चन जब हम लोग करेंगे तो उसमें ये पूरे के पूरे बहुत ही अच्छे से देखेंगे ताकि आपका जो क्वेश्चन है वो पूरा का पूरा कवर हो जाए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट हेडिंग पे, जो उसके बाद हमारी हेडिंग आ जाती है वो है यहाँ पे दिया गया है अवसर लागत। अवसर लागत से क्या अर्थ है? तो अवसर लागत भी बहुत बार पूछा जाता है। तो अवसर लागत की संकल्पना विशेष व्यक्ति विशेष तथा समाज दोनों पर लागू होती है। बाकी जो अवसर लागत होती है वो व्यक्ति पर भी लागू होती है और समाज दोनों पर ही समान रूप से लागू होती है। ये संकल्प ये संकल्पना अत्यंत महत्वपूर्ण तथा अर्थशास्त्र में व्यापक रूप से उपयोग में लाई जाती है। अर्थशास्त्र में इसके महत्व का वर्णन कहीं कहीं अवसर लागत तथा कहीं कहीं आर्थिक लागत से किया जाता है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। उसके बाद आ जाता है बाजार अर्थव्यवस्था। एक होती है केंद्रीय अर्थव्यवस्था, एक होती है बाजार अर्थव्यवस्था। जो केंद्रीय अर्थव्यवस्था होती है उसमें क्या होता है, जो मतलब कि वहाँ पे जो शासन होता है या वहाँ पे जितना भी योजनाओं का कार्यबद्ध होता है वो सरकार के द्वारा किया जाता है। और जो बाजार अर्थव्यवस्था होती है वहाँ पर जो व्यक्ति होते हैं वो अपनी चीज़ों का निर्धारण स्वयं करते हैं, मतलब कि चीज़ों को कितने मूल्य पे बेचना है, कितनी वस्तुओं का उत्पादन करना है, कितनी वस्तुओं का विनिमय करना है, वो सारा व्यक्ति स्वयं ही देखता है। मैं आपको बहुत ही ईजी तरीके से समझा रही हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। बुक में बहुत ही मतलब कि पूरा विस्तार से लिखा है, उसको समझने में थोड़ा टाइम लगता है, इसीलिए मैं आपको अपनी लैंग्वेज में बता रही हूँ। अब एक आता है संस्था। संस्था से क्या है? तो संस्था को प्रायः किसी ऐसे संगठन के रूप में परिभाषित किया जाता है जिसका कुछ निश्चित उद्देश्य हो। तो संस्था क्या होती है? संस्था एक ऐसा संगठन होता है, मतलब कि ऐसे संगठन होता है जिसका एक निश्चित उद्देश्य हो। बहुत सारी संस्थाएँ खोली जाती हैं, बाल विकास संस्था या फिर समाज कल्याण संस्था, इस टाइप से आपने सुना होगा। तो उन लोगों का ना, उन कमेटियों का एक उद्देश्य होता है कि हमको इसके लिए कार्य करना है, तो वो चीज़ संस्था के अंदर हमारे साथ आ जाती है। अब आगे बढ़ेंगे हम लोग, उसके बाद आ जाता है हमारा व्यष्टि अर्थशास्त्र और समष्टि अर्थशास्त्र। तो ये तो बहुत ही मतलब कि मेजर पॉइंट है, हम लोग स्टार्टिंग से पढ़ते आ रहे हैं व्यष्टि अर्थशास्त्र और समष्टि अर्थशास्त्र क्या होता है। तो ये था हमारा पूरा चैप्टर। I hope आप लोगों को थोड़ा बहुत तो समझ में आया होगा, जितना भी नहीं आया है तो हम लोग उसको दीर्घ उत्तरी लघु उत्तरी सारे क्वेश्चन आंसर कवर करेंगे, तो उसमें आपको पूरा का पूरा अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब हम लोग देखेंगे इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आंसर हैं, यहाँ पे हम लोग को एट क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं। इन एटों क्वेश्चन का हम लोग आंसर देखने वाले हैं बहुत ईजी लैंग्वेज में, ताकि आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जो हम लोग का फर्स्ट क्वेश्चन है वो है अर्थशास्त्र की केंद्रीय समस्याओं की विवेचना कीजिए। अभी हम लोगों ने देखा अर्थशास्त्र की केंद्रीय समस्याएं, अब हम लोग उसको अच्छे से पूरा देखेंगे कि अर्थशास्त्र की केंद्रीय समस्याएं क्या होती है। इसीलिए मैंने आपको चैप्टर में मतलब कि ऐसे ही बता दिया था मेनली कि आपका चैप्टर में कौन कौन से पॉइंट दिए गए हैं, ताकि आप लोग, बहुत लोग कमेंट करके बोलते हैं कि मैम ये क्वेश्चंस आ रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट है या नहीं है। इसीलिए मैंने आपको पूरा NCERT की बुक से ही दिखा दिया कि हाँ ये ये पॉइंट आते हैं और इसी से क्वेश्चन बनते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। तो जो अर्थशास्त्र की केंद्रीय समस्याएं हैं वो इस प्रकार हैं। जो पहला है वो है किन वस्तु का उत्पादन किया जाए और कितनी मात्रा में प्रत्येक समाज को या निर्णय मतलब कि कितनी मात्रा में। तो यही हम लोग ने अभी देखा था कि किस वस्तुओं का उत्पादन किया जाए और कितनी मात्रा में किया जाए। तो प्रत्येक समाज को यह निर्णय करना होता है कि यह किन वस्तुओं का उत्पादन करने और कितनी मात्रा में किया जाए। यदि एक प्रकार की वस्तुओं का उत्पादन अधिक किया जाए तो अर्थव्यवस्था में दूसरी प्रकार की वस्तुओं का उत्पादन कम हो जाता है। तो मतलब कि इसमें क्या बताया जा रहा है कि ये चीज़ इसलिए कठिन होता है क्योंकि जैसे व्यक्ति है वो एक चीज़, उसे पता तो है नहीं कि कौन सी चीज़ कितनी बिक रही है, तो वो अगर जो उस चीज़ का उत्पादन करता रहा है करता रहा है वो ज़्यादा मात्रा में कर देता है तो उसकी वजह से जो दूसरी वस्तु होती है उसका उत्पादन कम हो जाता है, उसका उत्पादन घट जाता है। एक अर्थव्यवस्था को यह निर्धारित करना पड़ता है कि वह खाद्य पदार्थों का उत्पादन करे या मशीनों का, शिक्षा का स्वास्थ्य पर खर्च करे या सैन्य सेवाओं के संगठन पर, उपभोक्ता वस्तुएँ बनाए या फिर पूंजीगत वस्तुएँ बनाए। तो ये मतलब कि ये एक अर्थशास्त्र के अंतर्गत ये सारी समस्याएँ आती हैं, इसीलिए इसका जो है बहुत ध्यान में रखते हुए सभी जो भी यहाँ पे वित्त वित्तीय आयोग वगैरह होते हैं, वो सारे कुछ ये सब कुछ ध्यान रखते हुए ही अपनी अर्थव्यवस्था को मेंटेन कर सकते हैं। निर्णायक सिद्धांत यह है कि ऐसे संयोजन का उत्पादन करें जिसमें कुल समाप्त उपयोगिता अधिकतम हो। तो मतलब कि इसमें अंततः क्या बताया गया कि ऐसे समायोजन संयोजन का निर्माण करना चाहिए, ऐसे संयोजन का से उत्पादन करना चाहिए कि जो कुल, जिसमें कुल समाप्त उपयोगिता जो क्या हो, अधिकतम हो। उसके बाद जो सेकंड थी हमारी वो क्या थी, वस्तुओं का उत्पादन कैसे करें। जो वस्तुओं का उत्पादन है उन्हें किस तरीके से करना चाहिए ताकि सब अच्छे से हो। तो सभी वस्तुओं का उत्पादन कई तकनीकों द्वारा हो सकता है। किसी वस्तु के उत्पादन में श्रम प्रधान तकनीकी का प्रयोग करें या किसी में पूंजी प्रधान तकनीक का। श्रम प्रधान क्या होता है, जो हम लोग मतलब कि जो मनुष्य खुद अपने आप से मतलब कि करता है, हाथों से करता है, ये होता है श्रम प्रधान। एक होता है पूंजी प्रधान, रुपए लगा के दूसरों से करा लिया जाता है, या फिर ये निर्णायक लेना है। इसका निर्णय निर्णायक सिद्धांत यह है कि ऐसी तकनीक का प्रयोग करें जिसका औसत उत्पादन लागत उत्पादन न्यूनतम हो। थर्ड था हमारा पॉइंट, उत्पादन किसके लिए करें। जो उत्पादन है वो किसके लिए करना है, ये भी हमारी एक समस्या थी। तो अर्थशास्त्र में उत्पादित वस्तुओं की कितना मात्रा में किसे प्राप्त होगी, अर्थशास्त्र में उत्पादन को व्यक्ति विशेष के लिए किस प्रकार विभाजित किया जाए, यह आय के वितरण पर निर्भर करता है। यदि आय समान रूप से विभाजित होगी तो वस्तुओं और सेवाओं भी समान रूप से विभाजित होगी। जैसे कि इसमें क्या बताया जा रहा है कि आय पर निर्भर करता है। आप मान लीजिए जैसे कि क्लासेस होती है ना, high class, middle class, lower class, ऐसे होता है। तो अब जैसे कि जो वस्तु बन रही है अगर जो वो बहुत ज़्यादा महंगी हो रही है तो उसको सिर्फ अपर क्लास वाले ही अफोर्ड कर सकते हैं। अब जैसे कि हम मान लीजिए चालीस हज़ार, तीस, तीस, चालीस हज़ार का एक मोबाइल है तो उसको सिर्फ हाई क्लास वाले ही अफोर्ड कर सकते हैं। आपको हम मिडिल क्लास या लोअर क्लास वाले उसको कर सकते हैं नहीं ना। तो ये होता है अगर जो आय जो है समान रूप से ऐसे से बटी होगी तो सभी लोग उसे ले सकते हैं, लेकिन अगर जो आय में थोड़ा ऊंच नीच हो, ऊंच नीच होगा या भेदभाव होगा तो उसको जो है उत्पादन का जो उत्पाद होता है उसको लेने में प्रॉब्लम होती है। तो निर्णायक सिद्धांत यह है कि वस्तु और सेवाओं को इस प्रकार वो जो है वितरित करो कि बिना किसी बरत बनाए किसी अन्य को बेहतर ना बनाया जा सके। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है वो है अर्थशास्त्र की उत्पादन संभावनाओं से क्या अभिप्राय है, मतलब कि जो अर्थशास्त्र की उत्पादन संभावना होती है वो क्या होती है। तो किसी अर्थशास्त्र के संसाधनों का प्रयोग करके दो वस्तुओं के जिन भी संयोजनों का उत्पादन करना संभव है वह उत्पादन संभावनाएं कहलाती हैं। आगे बढ़ते हैं, जो हमारा थर्ड क्वेश्चन है वो है सीमांत उत्पादन संभावना क्या है। तो सीमांत उत्पादन संभावना दो वस्तुओं के उन संयोगों को दर्शाती है जिनका उत्पादन अर्थव्यवस्था के संसाधनों का पूर्ण रूप से उपयोग करने पर किया जाता है। मतलब सीमांत उत्पादन संभावना क्या होती है, वो उन दो वस्तुओं के संयोग को दर्शाती है जिसका उत्पादन अर्थव्यवस्था के सभी संसाधन वहाँ पे जितने भी मौजूद होते हैं सभी का प्रयोग करके उसका उत्पादन किया जाता है, या एक वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई प्राप्त करने की औसत लागत होती है। ठीक है, कभी-कभी आपके ऑब्जेक्टिव में पूछ लिया जाता है कि एक वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई प्राप्त करने की औसत लागत क्या होती है, तो इसका आंसर हमारा क्या है, सीमांत उत्पादकता। ठीक है, आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अर्थ अर्थव्यवस्था की विषय वस्तु की विवेचना कीजिए। तो अर्थव्यवस्था की विषय वस्तु बहुत व्यापक है। प्रो रॉबिन्स के अनुसार अर्थशास्त्र एक ऐसा विज्ञान है जो दुर्लभ संसाधनों जिनके वैकल्पिक उपयोग हैं के विवेकशील प्रयोगों पर केंद्रित होता है। आगे बढ़ते हैं, अर्थशास्त्र एक विषय वस्तु है, यहाँ पे शायद ये रिपीट हो गया है, जिससे कि हमारा आर्थिक कल्याण अधिक होता है। तो मतलब कि यही चीज़ है कि जिस ये अर्थशास्त्र एक ऐसी विषय वस्तु है जिसमें दुर्लभ संसाधनों के विवेकशील प्रयोग पर केंद्रित रहता है और इससे कि हमारा जो आर्थिक कल्याण है वो बहुत ज़्यादा अधिक होता है। अर्थशास्त्र के विषय वस्तु को दो भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है। अर्थशास्त्र दो भागों में बटा है, पहला होता है व्यष्टि अर्थशास्त्र, दूसरा होता है समष्टि अर्थशास्त्र। और इसका सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था इन शब्दों का? रैगनर फिशर ने किया था। ये याद रखिएगा, आपके जो है एमसीक्यू में पूछ लिया जाता है। तो व्यष्टि अर्थशास्त्र क्या होता है? यह आर्थिक समस्याओं तथा आर्थिक मुद्दों पर, मतलब कि मेन रूप से ऐसे समझिए, ये आर्थिक क्रियाकलापों को जो है व्यष्टि अर्थशास्त्र में रखा जाता है। मतलब कि जितनी भी आर्थिक समस्याएँ होती हैं, आर्थिक मुद्दे होते हैं, उनका जो अध्ययन है, मतलब कि जो व्यक्तिगत अध्ययन होता है वो हमारा व्यष्टि अर्थशास्त्र में होता है। और जो समष्टि अर्थशास्त्र होती है इसमें क्या होती है, इसमें संपूर्ण अर्थव्यवस्था के स्तर पर जो है आर्थिक समस्याओं और आर्थिक मुद्दों का अध्ययन किया जाता है। तो यहाँ पे एक जो है यहाँ पे सारणी टाइप में दिया गया है अर्थशास्त्र की विषय वस्तु। जो वेस्ट अर्थशास्त्र में उसमें क्या आता है, उपभोक्ता का सिद्धांत, उपभोक्ता व्यवहार सिद्धांत, कीमत निर्धारण, कल्याण अर्थव्यवस्था, ठीक है, अर्थशास्त्र। और समष्टि अर्थशास्त्र में क्या आता है, राष्ट्रीय आय तथा रोजगार, राजकोषीय और मौद्रिक नीतियाँ, अस्पृश्यता तथा स्फीति, सरकारी बजट, विनिमय दर का भुगतान दोष आदि, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा वो है केंद्रीकृत योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था तथा बाजार अर्थव्यवस्था के भेद को स्पष्ट कीजिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से देखिएगा। ये शायद मुझे लग रहा है कि आप लोगों को ये ब्लर दिख रहा होगा, लेकिन आप लोग समझने का कोशिश करिएगा। तो जो बाजार अर्थव्यवस्था होती है और जो केंद्रीकृत योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था होती है उसमें क्या डिफरेंस होता है, हम लोग को सिर्फ यही बताना है। तो जो फर्स्ट पॉइंट है वो है हमारा, इस इस अर्थव्यवस्था में मांग और पूर्ति की शक्तियों का स्वतंत्र आंतरिक्रिया का पूर्ण वर्चस्व होता है। जो बाजार अर्थव्यवस्था होती है इसमें मांग क्या की जाए, उसकी पूर्ति क्या की जाए, इन सभी शक्तियों का जो है स्वतंत्र रूप से जो है अंतर्क्रिया होता है। लेकिन जो केंद्रीकृत योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था होती है इस इस अर्थव्यवस्था में मांग और पूर्ति की शक्तियों का स्वतंत्र अंतर्क्रिया नहीं का अभाव होता है, वहाँ पे ऐसा नहीं होता है। सेकेंड पॉइंट है, इसमें उत्पादन कारकों का निजी स्वामित्व होता है और इसमें जो उत्पादन कारक है उनका सरकारी स्वामित्व होता है। ओके, थर्ड पॉइंट है, इसमें उत्पादन लाभ के उद्देश्य के से होता है। बल्कि जो बाजार अर्थव्यवस्था होती है वहाँ पर व्यक्ति अपने लिए सब कुछ करता है, लेकिन जो केंद्रीकृत होती है इसमें सरकार के लिए किया जाता है, इसीलिए इसमें उत्पादन लाभ का उद्देश्य होता है और इसमें उसका अभाव होता है। आगे देखते हैं, फोर्थ पॉइंट है, इसमें सरकार उत्पादकों और परिवारों के निर्णय में कोई भी हस्तक्षेप नहीं करती है, लेकिन इसमें जो सरकार होती है वो उत्पादकों और परिवारों के निर्णय में हस्तक्षेप करती है।
आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, इसमें उपभोक्ता का प्रभुत्व होता है और इसमें उपभोक्ता का प्रभुत्व बाधित होता है, मतलब इसमें सरकार का प्रभुत्व होता है। सिक्स पॉइंट है हमारा, अधिकारों के कारण पूंजी की संचय की अनुमति दी गई है और यह पूंजी की संचय की अनुमति नहीं दी गई है। इसमें क्या होता है, इसमें संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, फ्रांस, जापान आदि जैसे देश जो है बाजारी अर्थव्यवस्था में है और जो ये वाला इसमें है चीन, गणतंत्र आदि, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सकारात्मक आर्थिक विश्लेषण से क्या आशय है? जो सकारात्मक आर्थिक विश्लेषण होता है वो क्या होता है? तो सकारात्मक आर्थिक विश्लेषण से आशय के अंतर्गत हम यह अध्ययन करते हैं कि विभिन्न कार्यविधियाँ किस कार्य के, किस कार्य करती हैं, कैसे कार्य करती हैं। उदाहरण, जब हम कहते हैं कि कीमत के बढ़ते, बढ़ने से मांग की मात्रा कम हो जाती है और कीमत के कम होने से मांग की मात्रा घट जाती है, तो ये सकारात्मक आर्थिक विश्लेषण होता है। मतलब कि किसी चीज़ की अगर जो वहाँ पे कीमत बढ़ा दी जाए तो ऑफकोर्स उसकी मांग बढ़ जाएगी। मान लीजिए मैगी है, मैगी पहले फाइव रुपीज़ की मिलती थी, बल्कि जो टेन वाली थी वो टेन का मिलता था, लेकिन अब फोर्टीन का मिलने लगा है। तो जो बहुत लोग होते हैं वो सोचेंगे चलो छोड़ो मैगी से अच्छा हम कुछ और ले लेते हैं जो और ब्रांड की आती हैं। इसी टाइप से अगर जो उसका वही, अगर जो मान लीजिए वो दस का था और एट का हो जाए या नाइन का हो जाए तो उसका मांग जो है वो बढ़ने लगता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आदर्शक आदर्शक आर्थिक विश्लेषण से आप क्या समझते हैं या उसका क्या अभिप्राय है? तो आदर्शक आर्थिक विश्लेषण में हम यह समझने का प्रयास करते हैं कि ये वे विधियाँ हमारे अनुकूल हैं कि या नहीं हैं, बल्कि जो भी वहाँ पे विधियाँ चलाई जा रही है वो हमारे लिए अच्छी हैं या बुरी हैं। उदाहरण के लिए जब हम कहते हैं कि सिगरेट और शराब की मांग कम करने के लिए उनके ऊपर कर की दरें बढ़ानी चाहिए, तो यह आदर्शक विश्लेषण है। तो यहाँ पे उदाहरण भी हम लोग ने बहुत ही अच्छा देखा है कि जैसे कि अगर जो हम चाहते हैं कि किसी चीज़ का जो मांग कम करना है तो हम लोग उसका रेट बढ़ा सकते हैं, उस पर जो जो कर की दर है उन्हें बढ़ा सकते हैं। अगर जो महंगा होगा तो बहुत लोग अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, जिससे कि उसका जो मांग है वो कम हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, जो इसका लास्ट क्वेश्चन है हमारा वो है व्यष्टि अर्थशास्त्र तथा समष्टि अर्थशास्त्र में अंतर करिए। तो ये जो क्वेश्चन है ये हम लोग नहीं पढ़ेंगे, ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, ये बहुत बार आप पढ़ाते आए हैं, आपका फर्स्ट ईयर में भी बहुत बार आया है, इसीलिए इस क्वेश्चन को हम लोग स्किप करते हैं। I hope आप लोगों के सारे के सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट में, और अगर जो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। अब इसके बाद इसके जो है लघु उत्तीर्ण प्रश्न, दीर्घ उत्तीर्ण प्रश्न, बहुविकल्पी सारे के सारे आएंगे। तो चलिए मिलते हैं मैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.